इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और Deshi Bhakti के और वीडियोस पाने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं हनुमान जी को प्रसन्न करने के ग्यारह उपाय। धर्म ग्रंथों के अनुसार मंगलवार के दिन ही हनुमान जी का जन्म हुआ था, इसलिए मान्यता है कि मंगलवार के दिन विशेष उपाय करने से हनुमान जी शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं। तो आज हम आपको हनुमान जी को प्रसन्न करने के मंगलवार के दिन करने योग्य कुछ खास उपाय बताए जा रहे हैं। ये उपाय करने से आपकी हर समस्या का समाधान हो सकता है और मनोकामनाएं भी पूरी हो सकती हैं। मंगलवार के दिन सुबह स्नान करने के बाद बड़ के पेड़ का पत्ता तोड़ें और इसे साफ स्वच्छ पानी से धो लें। अब इस पत्ते को कुछ देर हनुमान जी की प्रतिमा के सामने रखें और इसके बाद इस पर केसर से श्री राम लिखें। अब इस पत्ते को अपने पर्स में रख लें और इस उपाय से आपके पर्स में बरकत बनी रहेगी। और जब यह पत्ता पूरी तरह से सूख जाए तो इस पत्ते को नदी में प्रभावित प्रवाहित कर लें। दूसरा उपाय है कि मंगलवार के दिन हनुमान जी को चोला चढ़ाएं। हनुमान जी को चोला चढ़ाने से पहले स्वयं स्नान कर शुद्ध हो जाएं और साफ वस्त्र धारण करें। सिर्फ लाल रंग की धोती पहने तो और भी अच्छा रहेगा। चोला चढ़ाने के लिए चमेली के तेल का उपयोग करें। साथ ही चोला चढ़ाते समय एक दीपक हनुमान जी के सामने जलाकर रख दें और दीपक में भी चमेली के तेल का ही उपयोग करें। इसके बाद हम तीसरा उपाय जो आपको बताने जा रहे हैं वो है कि मंगलवार को शाम के समय समीप स्थित किसी ऐसे मंदिर जाएं जहां भगवान श्री राम व हनुमान जी दोनों की ही प्रतिमा हो। वहां जाकर श्री राम व हनुमान जी की प्रतिमा के सामने शुद्ध घी के दीपक जलाएं। इसके बाद वहीं भगवान श्री राम की प्रतिमा के सामने बैठकर हनुमान चालीसा तथा हनुमान प्रतिमा के सामने बैठकर हनुमान राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करें। इस उपाय से भगवान श्री राम व हनुमान जी दोनों की कृपा ही आपको प्राप्त होगी। नंबर चौथा उपाय है कि श्री राम नवमी के दिन पास ही स्थित हनुमान जी के मंदिर में जाएं और हनुमान जी को सिंदूर और चमेली का तेल अर्पित करें और अपनी मनोकामना कहें। इससे हनुमान जी प्रसन्न होते हैं और भक्त की हर मनोकामना को पूरी करते हैं। यदि आप पर भी कोई संकट है तो मंगलवार के दिन इस हनुमान मंत्र का विधि विधान से जाप ज़रूर करें। आपको मंत्र अपनी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। इसके बाद जो छठवां उपाय है वो ये है कि मंगलवार के दिन किसी हनुमान जी के मंदिर जाएं और वहां बैठकर राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करें। इसके बाद हनुमान जी को गुड़ और चने का भोग लगाएं। जीवन में यदि कोई समस्या है तो उसका निवारण करने के लिए प्रार्थना करें। सातवां उपाय है मंगलवार को सुबह स्नान आदि करने के बाद बड़ के पेड़ से ग्यारह या इक्कीस पत्ते तोड़ लें। ध्यान रखें कि ये पत्ते पूरी तरह से साफ हो, साबुत हो। अब इन्हें स्वच्छ पानी से धो लें और इनके ऊपर चंदन से भगवान श्री राम का नाम लिखें। अब इन पत्तों की एक माला बनाएं और माला बनाने के लिए पूजा में उपयोग किए जाने वाले रंगीन धागे का इस्तेमाल करें।
आप समीप स्थित किसी हनुमान मंदिर में जाएं और हनुमान मंदिर को माला पहना दें। हनुमान जी को प्रसन्न करने का यह बहुत ही प्राचीन उपाय है। आठवां उपाय है, अगर आप शनि दोष से पीड़ित हैं तो मंगलवार के दिन काली उड़द और कोयले की एक पोटली बनाएं। इसमें एक रुपए का सिक्का रखें और उसके बाद इस पोटली को अपने ऊपर से उतार कर किसी नदी में प्रवाहित कर दें और फिर हनुमान मंदिर में जाकर राम नाम का जप करें। इससे शनि दोष कम हो जाता है। नवा उपाय है कि मंगलवार के दिन सुबह जल्दी उठकर नित्य कर्मों से निवृत्त होकर साफ वस्त्र पहने। किसी शांत एवं एकांत कमरे में पूर्व दिशा की ओर मुख करके लाल आसन पर बैठें। स्वयं लाल या पीली धोती पहने और अपने सामने चौकी पर लाल कपड़ा बिछाकर हनुमान जी की मूर्ति स्थापित करके चित्र के सामने तांबे की प्लेट में लाल रंग के फूल कर हनुमान यंत्र को स्थापित करें। यंत्र पर सिंदूर से टीका करें, लाल फूल चढ़ाएं। मूर्ति और यंत्र पर मूर्ति तथा यंत्र पर सिंदूर लगाने के बाद धूप, दीप, चावल, फूल, प्रसाद आदि से पूजन करें और सरसों के तिल व तेल से दीप और धूप जलाएं। दसवां उपाय है कि मंगलवार को घर के पारद से निर्मित हनुमान जी की प्रतिमा स्थापित करें। पारद को रसराज कहा जाता है। तंत्र शास्त्र के अनुसार पारद से बनी हनुमान प्रतिमा की पूजा करने से बिगड़े काम भी बन जाते हैं। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का वीडियो और इस वीडियो में हमने आपको बताए हैं हनुमान जी को प्रसन्न करने के दस उपाय। हम उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।